दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज़ आपके लिए क्लास लाई जाती है हिंदी साहित्य की, जहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर करवाए जाते हैं। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं। यहाँ पर सभी लोग लाइक कर लीजिएगा। जयवर्धन के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ बयासीवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और एक सौ बयासी में आपका सही आंसर है जैनेन्द्र, अश्क, इलाचंद जोशी, यशपाल। किसकी रचना मानी जाती है? एक सौ बयासी में आपको चयन करना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर <coughs> सही आंसर होगा एक सौ बयासी में विकल्प नंबर एक सही आंसर है। जयवर्धन रचना जैनेन्द्र जी की मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। शेखर एक जीवनी जो कि दो भागों में रचना है, किनकी मानी जाती है? जैनेन्द्र की रचना है, अज्ञेय की रचना, यशपाल की रचना, रामेश्वर शुक्ल अंचल की रचना है। किनकी रचना मानी जाती है बताइएगा। शेखर एक जीवनी दो भागों में ये रचना है। मिथिलेश जी और पुष्पा जी, लवली जी, राजन जी, राजीव जी, आप सभी का सही आंसर होगा। ये रचना मानी जाती है अज्ञेय जी की। तिरासी में विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है। अज्ञेय की प्रसिद्ध रचना है। विकल्प नंबर बी आप सभी का सही आंसर होगा। घृणामयी बताना है। एक सौ चौरासीवा क्वेश्चन है। घृणामयी केदारनाथ सिंह की रचना है, भगवती चरण वर्मा की रचना है, ईलाचंद जोशी की रचना, अज्ञेय की रचना है। एक सौ चौरासी में आपको सही आंसर चयन करना है। घृणामयी के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए, क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। घृणामयी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो एक सौ चौरासी में विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर होगा, यानी कि इलाचंद जोशी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अमिता के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ पचासी में आपको चयन करना है। अश्क की रचना, रेणु जी की रचना, नरेंद्र शर्मा, अज्ञेय, किन की रचना मानी जाती है? एक सौ पचासी में आपको चयन करना है। अमिता बताइए, अमिता किन की रचना मानी जाती है? ये एक सौ पचासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और एक सौ पचासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा एक सौ पचासी का विकल्प नंबर आप सभी का क्या होगा सही आंसर? चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है। आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा, अज्ञेय होगा सही आंसर। अज्ञेय आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर एक सौ छियासी पूछा गया है कि झूठा सच के रचनाकार कौन माने जाते हैं? झूठा सच के रचनाकार कौन माने जाते हैं? यशपाल हैं, निराला है, मोहनलाल महतो हैं, रेणु जी हैं। एक सौ छियासी में आपके लिए चयन करना है। एक सौ छियासी में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? झूठा सच आपके लिए बताना किन की रचना मानी जाती है, नहीं तो आप सभी लोगों का सही आंसर होगा ये रचना मानी जाती है यशपाल जी की। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। यशपाल जिन्होंने भी चयन किया विकल्प नंबर ए उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, यशपाल आपका सही आंसर है। जहाज का पंछी के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइएगा। एक सौ सतासीवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। जहाज का पंछी दिनकर की रचना, इलाचंद जोशी की रचना, निराला की रचना, यशपाल की रचना, रामदरस मिश्र की रचना, तो किन की रचना है? तो आप सभी का यहाँ पर एक सौ सतासी में सही आंसर होगा। एक सौ सतासी का विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर आपका दो सही आंसर है। ईलाचंद्र जोशी की रचना मानी जाती है। बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। विकल्प नंबर दो आप सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, मधु प्रदीप के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ अट्ठासीवा क्वेश्चन है। रामेश्वर शुक्ल अंचल है या फिर नरेंद्र शर्मा है, उदय शंकर भट्ट है या फिर वियोगी है माने जाते हैं। कौन माने जाते हैं? एक सौ अट्ठासी में आपके लिए चयन करना है। मरु प्रदीप के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर एक सौ अट्ठासी में विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। रामेश्वर शुक्ल अंचल जी जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है। रामेश्वर शुक्ल अंचल आप सभी का सही आंसर है। टेढ़े मेढ़े रास्ते के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ नवासी में आपको चयन करना है, बताइए। टेढ़े मेढ़े रास्ते हजारी प्रसाद द्विवेदी, धर्मवीर भारती, निराला, भगवती चरण वर्मा, किनकी रचना मानी जाती है? एक सौ नवासी में आप सभी के लिए चयन करना है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? एक सौ नवासी में टेढ़े मेढ़े रास्ते के रचनाकार कौन माने जाते हैं? विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है, भगवती चरण वर्मा। डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। सबई नचावत राम गोसाई के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ नब्बेवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया। वृंदावन लाल वर्मा है, शमशेर है, भगवती चरण वर्मा है, रेणु जी है। एक सौ नब्बे में आप सभी का क्या होगा सही आंसर?
सबई नचावत राम गोसाई के रचनाकार कौन माने जाते हैं? महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। नब्बेवा क्वेश्चन है और विकल्प नंबर आपका यहाँ पर तीन सही आंसर है, यानी कि भगवती चरण वर्मा आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का सही आंसर होगा। भगवती चरण वर्मा आपका सही आंसर है। शहर में घूमता आईना एक इनकी रचना मानी जाती है। 91 में आपके लिए चयन करना है। रांगी राघव की रचना है, उपेंद्र नाथ अश्क की रचना है, लक्ष्मी नारायण मिश्र की लक्ष्मी नारायण की रचना है, रामदरस मिश्र की रचना है। तो आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? शहर में घूमता आईना आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और ये अश्क जी की रचना मानी जाती है। अपन ने कई बार इस रचना को पढ़ा है, बहुत ही महत्वपूर्ण ये जो है रचना मानी जाती है शहर में घूमता आईना। एकदा नियमी सरंडे के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अमृतलाल नागर हैं, धर्मवीर भारती हैं, रेणु जी हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। एक सौ बानवे में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? एक सौ बानवे का महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है एक सौ बानवे में। एकदा नैमी सरंडे रचना अमृतलाल नागर जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर ए जिन्होंने भी चयन किया है अमृतलाल नागर, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। मृग नयनी के रचयिता कौन माने जाते हैं? मृग नयनी किनकी रचना मानी जाती है बताइएगा। अज्ञेय की रचना है, वृंदावन लाल वर्मा की रचना है, भैरव प्रसाद गुप्त की रचना है, उदय शंकर भट्ट की रचना है। एक सौ तिरानवेवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और एक सौ तिरानवे में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर दो, यानी कि वृंदावन लाल वर्मा आप सभी का सही आंसर है। बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा, वृंदावन लाल वर्मा की रचना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा गया है कि बाणभट्ट की आत्मकथा के रचयिता कौन माने जाते हैं? अनंत जी किनकी रचना मानी जाती है बताइएगा, चयन कीजिएगा। लाइक शेयर सभी लोग करते जाइएगा जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया वीडियो को। और बाणभट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी, चतुरसेन शास्त्री, देवराज अज्ञेय किनकी रचना मानी जाती है? चौरानवे में विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना मानी जाती है, विकल्प नंबर ए जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है एक सौ पंचानवेवा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है। विराटा की पद्मनी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? उदय शंकर भट्ट हैं, वृंदावन लाल वर्मा हैं, यशपाल हैं, केदारनाथ मिश्र हैं। कौन माने जाते हैं विराटा की पद्मनी? केदारनाथ से हैं। ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंचानवे पूछा गया है।
और एक सौ पंचानबे में आप सभी का सही आंसर है। बिराटा की पद्मनी वृंदावन लाल वर्मा की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है देखिएगा यहाँ पर, नदी के दीप के रचनाकार कौन माने जाते हैं? नदी के दीप ये रचना किनकी मानी जाती है? चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। नागार्जुन की रचना है, उदय शंकर भट्ट की रचना, अज्ञेय, रामदरस मिश्र। एक सौ छियानवेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और एक सौ छियानबे में आप सभी का सही आंसर है नदी के दीप ये अज्ञेय जी की रचना मानी जाती है। सी वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है रतिनाथ की चाची, क्वेश्चन नंबर एक सौ छियानबे है, संतानबे है, संतानबे में बताना है क्या होगा सही answer. Nisha ji, M S Verma ji और समीर जी। तो आप सभी का क्या होगा सही answer? Sanju ji live class चल रही है। रतिनाथ की चाची के लेखक कौन माने जाते हैं बताइए। रेणु जी हैं, शिव प्रसाद से हैं, नागार्जुन है, देवराज हैं। तो एक सौ संतानबे में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा नागार्जुन जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर सी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, परती परिकथा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ अंठानबे में आपको चयन करना है। रेणु जी की रचना है, ठाकुर प्रसाद सिंह की रचना, अज्ञेय या फिर उदय शंकर भट्ट। एक सौ अंठानबे में चयन कीजिएगा, परती परिकथा ये रचना किनकी मानी जाती है बताइए। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा परती परिकथा। एक ही बार अपन ने ये रचना पढ़ी है, अंठानबे में विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। ये रेणु जी की रचना मानी जाती है। किनकी? फणीश्वरनाथ रेणु, जो कि आंचलिक उपन्यासकार के रूप में माने जा, जाने जाते हैं। मैला आंचल इनका हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास माना जाता है। कौन सा? मैला आंचल। अगला क्वेश्चन यहाँ पर एक सौ निन्यानवे पूछा गया है, सागर लहरें और मनुष्य के रचनाकार कौन माने जाते हैं? एक सौ निन्यानवे में आपके लिए चयन करना है। नागार्जुन, उदय शंकर भट्ट, राही मासूम रजा, धर्मवीर भारती। तो एक सौ निन्यानवे में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर दो सही आंसर है। सागर लहरें और मनुष्य के रचनाकार उदय शंकर भट्ट माने जाते हैं। विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कब तक पुकारूं के रचनाकार कौन माने जाते हैं? दो सौवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। देवराज की रचना है, लक्ष्मीनारायण लाल की रचना है, अज्ञेय या फिर रांगी राघव, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। दो सौवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कब तक पुकारूं के रचनाकार आपके लिए यहाँ पर चयन करना है।
और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा एक सौ, दो सौ का क्वेश्चन है और 200 में विकल्प नंबर आपका चार सही आंसर है, रांगी राघव। कब तक पुकारूं के रचनाकार कौन माने जाते हैं? रांगी राघव माने जाते हैं। विकल्प नंबर डी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सती मैया का चोरा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? 201 में आपके लिए चयन करना है। ये अश्क जी की रचना है, हजारी प्रसाद द्विवेदी, अज्ञेय या फिर भैरव प्रसाद गुप्त की रचना है। 201 में आप सभी लोग चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। और 201 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? सती मैया का चोरा ये रचना किनकी मानी जाती है? तो ये रचना मानी जाती है भैरव प्रसाद <coughs> गुप्त जी की। विकल्प नंबर चार आप सभी का सही आंसर है, भैरव प्रसाद गुप्त आप सभी का सही आंसर है। डी वाला विकल्प बहुत सारे लोगों ने सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गुनाहों का देवता के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए। गुनाहों का देवता के रचनाकार कौन माने जाते हैं? धर्मवीर भारती है या फिर यशपाल है, देवराज है, रामदरस मिश्र है। तो इसका सही आंसर चयन कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 202 में। गुनाहों का देवता ये रचना मानी जाती है किनकी? धर्मवीर भारती की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, धर्मवीर भारती जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा दीपमाला जी, क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ पर दिया गया है, अजय की डायरी किन की रचना मानी जाती है? अजय की डायरी बताइएगा। डॉक्टर विनय की रचना है, कुंवर नारायण की रचना है, देवराज की रचना है या नरेश मेहता की रचना है? अभिषेक जी चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। अजय की डायरी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो तीन में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है, देवराज की रचना मानी जाती है अजय की डायरी। देव, देव से देवराज आपका सही आंसर होगा। काले फूल का पौधा ये रचना किन की मानी जाती है? काले फूल का पौधा बताइए। शंभुनाथ सह, लक्ष्मी नारायण लाल या फिर नरेश मेहता या फिर वियोगी, किन की रचना मानी जाती है? 204वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और 204 में आप सभी का सही आंसर है काले फूल का पौधा ये रचना लक्ष्मी नारायण लाल जी की रचना प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर दो जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, आधा गांव के रचनाकार कौन माने जाते हैं? 205 में आपके लिए चयन करना है।
आधा गांव ये रचना मानी जाती है रामदरस मिश्र की, अज्ञेय, रामविलास शर्मा, राही मासूम रजा। तो 205 में आपका सही आंसर यहाँ पर होगा आधा गांव ये रचना मानी जाती है किनकी, चयन कीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। और आधा गांव मासूम है, राही मासूम रजा हो जाएंगे, मासूम से राही मासूम रजा, विकल्प नंबर डी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है राही मासूम रजा, आप सभी का सही आंसर होगा। दो सौ छहवां क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है देखिएगा, अलग अलग वैतरणी के रचनाकार कौन माने जाते हैं। दो सौ छहवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्या होगा सही आंसर? ये शिव प्रसाद सिंह की रचना है, अज्ञेय, यशपाल, भैरव प्रसाद गुप्त। तो आप सभी का यहाँ पर छह में सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर एक सही आंसर होगा तनुजी अभिषेक जी, यानी कि शिव प्रसाद सिंह की रचना मानी जाती है। अलग अलग वैतरणी शिव प्रसाद सिंह की रचना है। पानी की प्राचीर के रचनाकार कौन माने जाते हैं? दो सौ सात में आपको चयन करना है। पानी के प्राचीन नागार्जुन है, अज्ञेय है, रामदरस मिश्र है, रेणु जी हैं, कौन माने जाते हैं? महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। सातवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। सभी लोग एक बार शेयर कर दीजिएगा वीडियो को जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर आपके लिए लेकर आए हैं इस क्लास में, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर है, रामदरस मिश्र जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बलचनमा रचना किनकी मानी जाती है? दो सौ आठ में आपके लिए चयन करना है। बलचनमा देव, देवराज की रचना है, नागार्जुन की रचना है, शिवप्रसाद सिंह की रचना है, या फिर भैरव प्रसाद की रचना मानी जाती है। बलचनमा बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आठवें आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि नागार्जुन जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर आपका जो बी वाला है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर नौ पूछा गया, मुर्दों का टीला, मुर्दों का टीला के रचनाकार कौन माने जाते हैं? मुर्दों का टीला ये किन की रचना मानी जाती है? ये आपके लिए चयन करना है, चयन करिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, रांगे राघव, जैनेन्द्र, चतुरसेन शास्त्री, अज्ञेय किन की रचना मानी जाती है? दो सौ नौ में बताना है। तो नौ का आप सभी का सही आंसर है एक, यानी कि रांगे राघव की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, सह सेनापति के रचनाकार कौन है बताइए। सह सेनापति ये रचना किनकी मानी जाती है, चयन कीजिएगा सभी लोग। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, दस में आप सभी का सही आंसर होगा अज्ञेय की रचना है, राहुल सांकृत्यायन की रचना है, निराला जी की, पंत जी की, किन की रचना मानी जाती है। 210 का सही आंसर चयन करना है। सह सेनापति के रचनाकार कौन माने जाते हैं। और दस में आप सभी का मेधा जी सही आंसर है, आस्था जी, ममता जी, विकल्प नंबर बी राहुल सांकृत्यायन जो है, राहुल सांकृत्यायन उन्हीं की रचना मानी जाती है। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया, चित्रलेखा, चित्रलेखा किन की रचना मानी जाती है। 211 में चयन कीजिएगा, चतुरसेन शास्त्री की रचना है, वृंदावन लाल वर्मा की रचना है, यशपाल की रचना है, भगवती चरण वर्मा की रचना है। 211 में आप सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और 11 में आप सभी का सही आंसर होगा कि चित्रलेखा तो जो है भगवती चरण वर्मा जी जो हैं उन्हीं की रचना मानी जाती है। भगवती चरण वर्मा आप सभी का सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 12 आपसे पूछा गया है, दिव्या बताना है, दिव्या किन की रचना है। यशपाल की रचना है, ईलाचंद जोशी की रचना है, अश्क जी की रचना है या फिर अज्ञेय जी की रचना है। 212 में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर। दिव्या बताना है किन की रचना मानी जाती है। सरल सरल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और 12 में आप सभी का सही आंसर है कि ये तो यशपाल की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर 1 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। जिन्होंने ये चयन किया यशपाल, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, तेरहवा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, शतरंज के मोहरे के रचनाकार कौन माने जाते हैं। तेरह में आपको चयन करना है, धूमिल की रचना है, अमृतलाल नागर की रचना है, मुक्ति बोध की रचना है, महादेवी वर्मा की रचना है। महादेवी वर्मा जो है इनको आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है, किनके लिए? महादेवी वर्मा जी के लिए। और आपके लिए यहाँ पर बताना है शतरंज के मोहरे, शतरंज के मोहरे जो रचना है ये किन की मानी जाती है, ये पूछा गया है। तो तेरह में आपका दो सही आंसर होगा, अमृतलाल नागर की ये बहुत ही प्रसिद्ध महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है शतरंज के मोहरी। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, चौदहवा क्वेश्चन पूछा है, चारु चंद्र लेख के रचनाकार कौन है? प्रेमचंद है, उदय शंकर भट्ट हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं या फिर निराला जी हैं। चारु चंद के लेखक कौन माने जाते हैं? सभी लोगों को चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, चौदहवा क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर तीन सही आंसर है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जो हैं उन्हीं की रचना मानी जाती है चारु चंद्र लेख। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर तीन सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, देखिएगा महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि हिंदी में नमन स्तत्व के आधार पर अपने उपन्यासों में व्यक्ति मानव की प्रतिष्ठा करने वाले सर्वप्रथम उपन्यासकार कौन माने जाते हैं? वह उपन्यासकार आपके लिए चयन करना है, कौन से माने जाते हैं, चयन कीजिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सभी लोग, बहुत सारे लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं क्लास से, तो सभी लोग जुड़ जाएं। और सोनू जी, कंचन जी, आप सभी का, सुनैना जी यहाँ पर सही आंसर है पंद्रह में विकल्प नंबर चार आप सभी का सही आंसर है। ईला चंद जोशी, ईला चंद जोशी जो हैं वह आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। किस उपन्यास में बंबई के पास के मछुआरों के जीवन का चित्रण है? वह उपन्यास आपके लिए 216 में चयन करना है। कौन सा वह उपन्यास है? दिव्या है, शतरंज के मोहरे है, मृग नयनी है या फिर सागर लहरें और मनुष्य? बताइए रंजना जी, लवली जी, क्या होगा सही आंसर? क्वेश्चन महत्वपूर्ण आपसे यहाँ पर पूछा गया है, किस उपन्यास में बंबई के पास के मछुआरों के जीवन का चित्रण है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, वह उपन्यास माना जाता है। सोलह में चार आपका सही आंसर है, सागर लहरें और मनुष्य, विकल्प नंबर डी वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर आपसे मिथिलेश जी यहाँ पर पूछा गया है, पत्थर अलपत्थर किसका उपन्यास माना जाता है? 217 में आपके लिए चयन करना है, रेणु जी, अमृतलाल नागर, उपेंद्र नाथ अश्क या फिर ईला चंद जोशी। 17 में आप सभी लोग चयन कीजिएगा, पत्थर अलपत्थर किनका उपन्यास माना जाता है? केदार जी। तो 17 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि उपन्यास माना जाता है किनका, विकल्प नंबर तीन आप सभी का सही आंसर होगा। उपेंद्रनाथ अश्क जी जो हैं, अश्क जी उन्हीं की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर बी वाला आप सभी का यहाँ पर नहीं होगा, सी होगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है अठारहवां क्वेश्चन है कि वैशाली की नगरवधु उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं? 218 में आपको चयन करना है। 218 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? वैशाली की नगरवधु। ये रचना सर्वेश्वर की है, चतुरसेन शास्त्री की रचना है, शमशेर बहादुर सिंह की रचना है, धूमिल की रचना है। तो आप सभी का सही आंसर है 18 में ये चतुरसेन शास्त्री जी जो हैं उन्हीं की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, चतुरसेन शास्त्री आपका सही आंसर है। उन्नीसवां क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीसवा क्वेश्चन है, मुक्तिबोध उपन्यास पर साहित्य पुरस्कार किसे मिला? साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है वह जैनेन्द्र को मिला है, मुक्तिबोध को मिला है, या फिर अज्ञेय को मिला है, या रामविलास शर्मा। ये किन का उपन्यास माना जाता है मुक्तिबोध? ये आपके लिए चयन करना है और इस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। तो उन्नीस का आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक, यानी कि जैनेन्द्र होगा सही आंसर। जैनेन्द्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने ये वाला विकल्प जो है चयन किया है। आपके लिए यहाँ पर बताना है कि हरिवंश राय बच्चन को उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में भारत सरकार द्वारा कौन सा पुरस्कार मिला था? हरिवंश राय बच्चन को दो सौ बीस में बताना है पद्म भूषण मिला था या फिर साहित्य अकादमी मिला था, पद्मश्री, ज्ञानपीठ। तो दो सौ बीस का आप सभी का क्या होगा सही आंसर, ये चयन करना है। राजीव जी बताइए, संध्या जी, हरिवंश राय बच्चन जी जो हैं इनको दो उन्नीस सौ छिहत्तर में भारत सरकार द्वारा एक पुरस्कार दिया गया था। कौन सा दिया गया था? पद्म भूषण आपका यहाँ पर सही आंसर लगा दें या फिर पद्मश्री, बताइए। दो विकल्प, ये बहुत ही जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, हरिवंश राय बच्चन को उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में भारत सरकार द्वारा कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो बीस में आप सभी का सही आंसर है पद्म भूषण, विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, भगवती चरण वर्मा का पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है, बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, टेढ़े मेढ़े रास्ते या फिर पतन या फिर यहाँ पर अपने खिलौने या चित्रलेखा, बताइए। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर इक्कीस आपसे पूछा गया है, भगवती चरण वर्मा का पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है? इक्कीसवा क्वेश्चन है और इक्कीस में आप सभी का सही आंसर होगा पतन माना जाता है। कौन सा? पतन आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, बाईसवां क्वेश्चन है, जैनेन्द्र के अधिकांश उपन्यास किस वर्ग के हैं? किस वर्ग के हैं, यानी कि मनोवैज्ञानिक हैं, मार्क्सवादी हैं, ऐतिहासिक हैं, धार्मिक हैं, क्या होगा सही आंसर? तनु जी चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। लवली जी, हाँ, वहाँ पर पद्म भूषण और पद्मश्री में बहुत सारे लोग कंफ्यूज थे, जिसमें पद्म भूषण दिया गया था हरिवंश राय बच्चन जी को। यहाँ पर जैनेन्द्र के अधिकांश उपन्यास किस वर्ग के हैं, बाईस में आपके लिए चयन करना है, तो आप सभी का यहाँ पर बाईस में ये सही आंसर होगा, यानी कि मनोवैज्ञानिक। मनोवैज्ञानिक आप सभी का यहाँ पर ये वाला जो है सही आंसर होगा। विवर्त किस विधा की कृति मानी जाती है? 223 में आपके लिए चयन करना है। क्या होगा सही आंसर? एकांकी है, कहानी है, काव्य है, उपन्यास है। 223 में आपके लिए सही आंसर चयन करना है। चार विकल्प आपके दिए गए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा राजन जी बिल्कुल। तेईस में आपका विकल्प नंबर चार होगा सही आंसर। विवर्त जो है ये माना जाता है उपन्यास, उपन्यास विधा की रचना मानी जाती है। डी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर चार। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है चौबीसवां क्वेश्चन है महत्वपूर्ण है, शेखर एक जीवनी उपन्यास का प्रकाशन बताने किस वर्ष हुआ था? चौबीस में आपको चयन करना है, उन्नीस सौ इकतालीस में, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ चालीस। तो वह आपके लिए सन बताना है, क्या होगा सही आंसर रामू जी और रोहिणी जी। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा शेखर एक जीवनी। इसका प्रकाशन बताना है किस वर्ष हुआ था। चौबीसवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है और आप सभी का सही आंसर है उन्नीस सौ उन्नीस सौ इकतालीस आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उन्नीस सौ इकतालीस उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है नीतू वाजपेयी जी, कट्टो जैनेन्द्र के किस उपन्यास की पात्र मानी जाती है? दो सौ पच्चीसवां क्वेश्चन दिया गया है और 225 में आप सभी का सही आंसर होगा कट्टो जो है ये सुनीता की, परख, त्यागपत्र या जयवर्धन किसकी पात्र मानी जाती है बताइएगा, चयन कीजिएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कट्टो मानी जाती है किनकी? परख। परख आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। परख की पात्र मानी जाती है, परख उपन्यास माना जाता है किनका? जैनेन्द्र जी का। परख उपन्यास की पात्र है कट्टो। श्रीकांत जो है जैनेन्द्र के किस उपन्यास का पात्र माना जाता है? छब्बीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। व्यतीत, सुखदा, सुनीता या फिर यहाँ पर मुक्तिबोध, ये चार विकल्प दिए गए हैं और आप सभी का आनंद जी क्या होगा सही आंसर? प्रमोद जी। श्रीकांत बताना जैनेन्द्र जी के किस उपन्यास का पात्र माना जाता है? वह उपन्यास आपके लिए चयन करना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है और छब्बीस में आप सभी का सी वाला विकल्प जो है वह आपका सही आंसर होगा, यानी कि सुनीता।
सुनीता आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, अ, अ, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर सी वाला आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अज्ञेय का नदी के दीप किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? नदी के दीप बताना है, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। 1940 में, 1952 में, 1955 में, 1960 में। तो नदी के दीप का प्रकाशन वर्ष बताना है। 27वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और 27 में आप सभी का राहुल जी सही आंसर होगा, विकल्प नंबर, अ, 2 सही आंसर है, यानी कि, अ, 1952 आपका सही आंसर है। मुस्कान जी 1952 में प्रकाशन हुआ था नदी के दीप, जो कि अज्ञेय जी की रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है, जैनेन्द्र जी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है? जैनेन्द्र जी का प्रथम उपन्यास आपके लिए चयन करना है, चयन कीजिएगा, बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जैनेन्द्र जी का प्रथम उपन्यास परख है, त्यागपत्र है, कल्याणी है, सुखदा है। 28वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और 28 में आप सभी का सही आंसर है। जैनेन्द्र जी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो विकल्प नंबर आपका 1 सही आंसर होगा, यानी कि, अ, परख आप सभी का सही आंसर होगा। परख जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है? अज्ञेय का तीसरा उपन्यास कौन सा है? तीसरा पूछ लिया गया है, 29वां क्वेश्चन है। ए, तो सुनैना जी जो है प्रैक्टिस करिएगा, सन भी याद हो जाएंगे, सन भी पूछा जाता है। तो जो अज्ञेय जी का तीसरा उपन्यास है अपने अपने अजनबी है, विवर्त है, कल्याणी है, सन्यासी है। 29वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और 29 में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर 1 होगा सही आंसर, अपने अपने अजनबी अज्ञेय जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर 1 आपका सही आंसर है। अज्ञेय जी की रचना मानी जाती है अपने अपने अजनबी और उपन्यास विधा की रचना मानी जाती है, तीसरा उपन्यास माना जाता है ये। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, 30वां क्वेश्चन है, इलाचंद जोशी का पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है? बताइएगा। पर्दे की रानी, जहाज का पंछी, मुक्ति पथ या फिर घृणामयी, बताइए। इलाचंद जोशी जो है इनका पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है? 30वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा घृणामयी। डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का सही आंसर यहाँ पर होगा, डी वाला विकल्प आपका होगा सही आंसर।
इलाचंद जोशी का पहला उपन्यास कौन सा है? तो घृणामयी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है, ए, क्या पूछा है, इकतीसवां क्वेश्चन है, यशपाल के किस उपन्यास को महाकाव्य की संज्ञा दी गई है? इकतीस में चयन करना है, चयन कीजिएगा, क्या होगा सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है और आप सभी का मोटिवेशनल जी सही आंसर यहाँ पर होगा अंश जी, पार्टी कॉमरेड, झूठा सच या फिर अमिता या फिर दिव्या। यशपाल के किस उपन्यास को महाकाव्य की संज्ञा दी जाती है वह आपके लिए चयन करना है, वह कौन सा उपन्यास है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है इकतीस में विकल्प नंबर दो सही आंसर होगा, झूठा सच यहाँ पर सही आंसर है। क्या है सही आंसर? झूठा सच यशपाल की रचना, उपन्यास विधा की रचना, इसको महाकाव्य की संज्ञा दी जाती है। यशपाल कृत तेरी मेरी उसकी बात की विधा बताना है, ये किस विधा की रचना मानी जाती है? ये चार विकल्प दिए गए हैं यहाँ पर, इसमें इसे बताना है उपन्यास है, कहानी है, काव्य है, नाटक है, किस विधा की रचना मानी जाती है? तेरी मेरी उसकी बात यशपाल की रचना मानी जाती है ये। और बत्तीस में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर है लक्ष्मी जी, विकल्प नंबर एक यानी कि उपन्यास विधा की रचना मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर तैतीस आपसे पूछा गया, धर्मवीर भारती का गुनाहों का देवता किस प्रकार का उपन्यास है? अभी आपसे पूछा गया था गुनाहों का देवता के रचनाकार कौन है, तो अपन ने यहाँ पर लगाया था धर्मवीर भारती। किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है? ये उपन्यास विधा की रचना है। किस प्रकार का उपन्यास है ये? तो आप सभी का सही आंसर है ये माना जाता है तैतीस में विकल्प नंबर डी होगा सही आंसर, मनोवैज्ञानिक। किस प्रकार का माना जाता है? मनोवैज्ञानिक उपन्यास माना जाता है। डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा प्रयोग, प्रयोगशील उपन्यास है? चौंतीसवां क्वेश्चन है, बताइए। प्रयोगशील उपन्यास बताना है। नागफनी का देश, कब तक पुकारूं, सूरज का सातवां घोड़ा या फिर रोड़े और पत्थर। चौंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, चौंतीस में आपके लिए चयन करना है। इन तीनों विकल्पों में से बता दीजिएगा कौन सा सही आंसर होगा, कौन सा प्रगतिशील उपन्यास <coughs> माना जाता है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है सूरज का सातवां घोड़ा। डी वाला विकल्प नहीं होगा, सी होगा आपका सही आंसर। सी जो है भाई आप सभी का सही आंसर है, सूरज का सातवां घोड़ा जो है ये आपका सही आंसर है सी वाला। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है शिया मुसलमानों की जिंदगी पर लिखा गया पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है? आधा गांव है, मसाल है, बहती गंगा है या फिर सॉरी बहता पानी है या फिर गंगा मैया है। शिया मुसलमानों की जिंदगी पर लिखा गया पहला उपन्यास जो माना जाता है पैंतीस में वह कौन सा माना जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछ लिया गया है अनंत जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है आधा गांव होगा सही आंसर। आधा गांव आप सभी का सही आंसर है। राही मासूम रजा की रचना मानी जाती है आधा गांव मासूम है, तो मासूम से अपन ने अभी याद किया था राही मासूम रजा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है एक इंच मुस्कान उपन्यास जो है राजेंद्र यादव ने किसके सहयोग से लिखा है? एक इंच मुस्कान जो है इस संयुक्त रूप से लिखा गया उपन्यास माना जाता है एक इंच मुस्कान। इसको लिखा है राजेंद्र यादव और धनवीर भारती, गिरीश अस्थाना, राजेंद्र अवस्थी या फिर मन्नू भंडारी। दो सौ छत्तीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। छत्तीस में आप सभी का सही आंसर होगा कि एक इंच मुस्कान को राजेंद्र यादव और मन्नू भंडारी ने संयुक्त रूप से लिखा ये उपन्यास माना जाता है एक इंच मुस्कान। अगला क्वेश्चन देखिएगा, द्वाभा। द्वाभा उपन्यास जो है सैंतीस में वह किन का उपन्यास माना जाता है बताइएगा। क्वेश्चन नंबर आपका सैंतीस यहाँ पर पूछा गया है। रांगी राघव, प्रभाकर माचवे, अमृत राय, मन्मथ नाथ गुप्त। तो दो सौ सैंतीस में आप सभी का सही आंसर होगा बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो द्वाभा उपन्यास के रचयिता कौन माने जाते हैं? सैंतीस में आपका प्रभाकर माचवे आपका सही आंसर होगा। प्रभाकर माचवे विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखिए, रुद्र के उपन्यासकार का उपनाम है? रुद्र बताना है राजेंद्र अवस्थी का, रामदरस मिश्र का, शिव प्रसाद सिंह का या फिर अमृत राय का। दो सौ अड़तीस में आपके लिए चयन करना है। रुद्र बताने के उपन्यासकार का उपनाम माना जाता है। तो अड़तीस में आप सभी का सही आंसर होगा, अड़तीस का सी होगा सही आंसर। शिव प्रसाद, शिव प्रसाद मिश्र आपका सही आंसर है। इनका उपनाम रुद्र माना जाता है। क्या माना जाता है? रुद्र माना जाता है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है उनतालीसवां क्वेश्चन है, भगवती चरण वर्मा के किस उपन्यास में पाप पुण्य की साहित्यिक व्याख्या को आधार बनाया गया है? वह उपन्यास आपके लिए बताना है। तीन वर्ष है, चित्रलेखा है, रेखा है, आखिरी दाव है। दो सौ उनतालीस में आपके लिए चयन करना है।
तो उनतालीस का आप सभी का सही आंसर है। भगवती चरण वर्मा के किस उपन्यास में पाप पुण्य की साहित्यिक व्याख्या को आधार बनाया गया है? तो चित्रलेखा आप सभी का सही आंसर है। क्या सही आंसर? चित्रलेखा होगा सही आंसर। विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है। आज का आखिरी क्वेश्चन है, सबही नचावत राम गोसाई के लेखक कौन माने जाते हैं? चालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। सोहिता जी आप सभी का क्या होगा सही आंसर? सबही नचावत राम गोसाई नीलम जी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भगवती चरण वर्मा, अस्क, अंचल, रुद्र। तो सभी लोग बता रहे कि ये तो सबही नचावत राम गोसाई भगवती चरण वर्मा जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया उनका सही आंसर है। इस प्रकार के अपने बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे हिंदी साहित्य के। चाहे आप एमपी टेट वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन की तैयारी कर रहे हैं, UP TGT PGT Rajasthan LT grade किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपका साहित्य पूछा जाता है हिंदी साहित्य, तो आपके बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर ये जो है चार क्लासों के माध्यम से आपके लिए करवाए जाते हैं। सुबह नौ बजे और फिर एक दोपहर दो बजे और एक शाम को चार बजे, साढ़े सात बजे शाम को और रात्रि में दस बजे, चार पाँच क्लासें आपके लिए लाई जाती हैं। सभी क्लासों से जुड़िएगा और सभी के लिए लाइक अवश्य कर लेना है। जिन्होंने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक कर लें। और सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लवली जी और राजन जी, तनु जी, दीपमाला जी, संध्या जी, मेधा जी, श्वेता जी, अनंत जी, लक्ष्मी जी, राजीव जी और पायल रानी जी, सोनी जी, अपर्णा जी, प्रमोद जी, निशा जी, श्वेता जी, राहुल राज जी, बिंदु जी और रूबी वाला जी, नीता जी, पुष्पा जी, नीलम जी, मुस्कान जी, प्रमोद जी, संध्या कुमारी जी, प्रीति पुरोहित जी, मोटिवेशनल जी और बाल मुकुंद जी, दीपमाला जी, मंगीता पाल जी, ममता श्रीवास्तव जी, नीतू जी, अंश जी, आस्था जी और रीमा जी, लवली ठाकुर जी और मेधा जी, अंजलि जी, प्रीति सरदार, प्रीता सरदार जी और सुनैना जी, तनु जी, निशा जी, अंश जी और केदार जी, प्रमोद जी, बिल्कुल सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से जुड़िएगा, रोज आपके लिए जो है प्रैक्टिस करवाई जाती है हिंदी साहित्य की, जहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर सभी के लिए यहाँ पर लाए जाते हैं। संजू जी, तो मिलते हैं अगली क्लास में। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सभी के लिए जय हिंद।